राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में आप सभी राष्ट्रवासियों का हार्दिक स्वागत है।
एडीबी ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर के अनुमान को 6.4% पर कायम रखा। चमोली में अलकनंदा नदी के तट पर ट्रांसफार्मर फटने से 15 लोगों की मौत, नमामि गंगे प्रोजेक्ट तक फैला करंट। संसद सत्र से पहले सर्वदलीय बैठक, संसद में मणिपुर मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार सरकार। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सर्वदलीय बैठक की अध्यक्षता की। सीएम धामी ने दिए करंट लगने से हादसे की मजिस्ट्रियल जांच के आदेश, 5-5 लाख रुपए मुआवजे की घोषणा। बसपा सुप्रीमो मायावती ने विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया से दूरी बनाई। उन्होंने लोकसभा चुनाव और इससे पहले 3 राज्यों के विधानसभा चुनाव में अकेले चुनावी मैदान में उतरने का ऐलान किया। यूपी में ज्यादा विदेशी निवेश लाने के लिए बनेगी नई नीति, मुख्यमंत्री योगी ने की समीक्षा बैठक। महंगाई से निपटना रिजर्व बैंक के लिए चुनौती, सब्जियों दालों के बढ़ते दामों ने बढ़ाई परेशानी। यमुना जलस्तर में कमी, बाढ़ प्रभावित इलाकों में थोड़ी राहत, 71.8 क्यूसेक छोड़ा गया पानी, जलस्तर अब स्थिर। कर्नाटक में 5 संदिग्ध आतंकी गिरफ्तार, बेंगलुरु को दहलाने की थी साजिश, फोन, कारतूस और हथियार बरामद। 50 लाख की घूसखोरी के आरोप में निलंबित रेलवे एडीआरएम पर नया केस दर्ज किया गया, सीबीआई की बड़ी कार्रवाई। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शिक्षा सत्र 2023-24 में बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को ड्रेस, स्वेटर, स्कूल बैग, जूता, मोजा एवं स्टेशनरी की खरीद के लिए प्रति छात्र छात्रा 1200 रुपए की धनराशि उनके माता पिता के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से जारी किया। इस अवसर पर सीएम योगी ने कहा कि आज बेसिक स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों की संख्या 1 करोड़ 91 लाख को पार कर चुकी है। विगत 6 वर्षों में उत्तर प्रदेश में समग्र विकास की भावना को साकार करते हुए क्रांतिकारी परिवर्तन लाने का प्रयास किया गया है।
मुझे बहुत प्रसन्नता है कि विगत 6 वर्षों में प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन में, उनके यशस्वी नेतृत्व में देश की सबसे बड़ी आबादी के राज्य उत्तर प्रदेश ने समग्र विकास की जो एक अवधारणा होती है उसको साकार करते हुए क्रांतिकारी परिवर्तन उत्तर प्रदेश के अंदर लाने का प्रयास किया है। नीति आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश से गरीबी से मुक्त करने के जिस लक्ष्य को प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की गई है, यानी 6 वर्ष में उत्तर प्रदेश से लगभग 5.5 करोड़ लोग गरीबी से मुक्त हुए हैं, यानी वे सक्षम बने हैं, गरीबी से मुक्त होकर के सक्षमता की ओर आगे बढ़े हैं। नीति आयोग ने इसके लिए जो पैरामीटर तय किए थे, उस पैरामीटर में सबसे पहला पैरामीटर था शिक्षा का। शिक्षा के क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन करने की दिशा में कदम बढ़ाए हैं और आने वाले 5, 7, 7 साल, 10 साल में इसके और बेहतरीन परिणाम आएंगे। अभी से जो परिणाम आ रहे हैं बहुत सकारात्मक दिशा में बढ़ रहे हैं। इसके लिए मैं उन सभी शिक्षकों का, उन सभी गुरुजनों का जिन्होंने आगे आकर के इसे नेतृत्व दिया, इसकी ऑनरशिप ली और आज उसके परिणाम हम सबको देखने को मिल रहे हैं, उन सबका हृदय से अभिनंदन करता हूं और बेसिक और माध्यमिक शिक्षा विभाग को इस अभिनव कार्यक्रम के साथ जुड़ने के लिए हृदय से धन्यवाद भी देता हूं। आपने देखा होगा कल शिक्षा के क्षेत्र में जो हमारे खास तौर पर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट थे, उसमें व्यापक परिवर्तन आए। परिवर्तन के आप सब वाहक हैं। इसके लिए मैं उन सभी विभागों को जिन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी के इस विजन को अपने विभाग का मिशन बना करके उस लक्ष्य की प्राप्ति करने में योगदान दिया है, वे सभी धन्यवाद के पात्र हैं। आज बहुत सारे कार्यक्रमों के साथ बेसिक शिक्षा परिषद यहाँ पर आया है और इनमें आपने देखा होगा कि अभी अनेक कार्यक्रम हुए हैं। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि 2017 के पहले जिस बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में बच्चे आने से डरते थे, लोगों में उत्साह नहीं था, आज वहां पर विद्यार्थियों की संख्या बढ़ती हुई दिखाई देती है। इन 6 वर्षों में लगभग 55 से 60 लाख बच्चे अतिरिक्त बेसिक शिक्षा परिषद के विद्यालयों में आए हैं। इतने नए बच्चों का नामांकन हुआ है, यानी जो लगभग 1 करोड़ 30 से 34 लाख तक के बच्चे बेसिक शिक्षा परिषद से जुड़े हुए पहली से 8वीं तक की क्लासेस में पढ़ते थे, आज उनकी संख्या बढ़ करके 1 करोड़ 91 लाख को पार कर चुकी है। और इस संख्या को अभी बढ़ाने के साथ साथ ड्रॉप आउट को लगातार कंट्रोल करना, क्योंकि अक्सर होता है 5वीं के बाद 8वीं के बाद ये बच्चे स्कूल नहीं जा पाते, उसका समाधान का रास्ता भी निकाला गया। लेकिन शिक्षकों की जिम्मेदारी बनती है कि जैसे उन्होंने ऑपरेशन कायाकल्प को एक ऑनरशिप लेकर के उसको सफलता की एक नई ऊंचाई तक पहुंचाया। सोचिए, कोई बेसिक शिक्षा परिषद को पहले देने की बात करता था क्या? आज लगभग 250 करोड़ रुपए की आपको CSR में निधि मिली, जिनमें 6 ग्रुप को अभी यहाँ में सम्मानित किया। आप सोचिए कि उन दानदाताओं के लिए पहले भी व्यवस्था थी, वे देना चाहते थे, लेकिन पहले कोई लेने वाला नहीं था, क्योंकि कोई ऑनरशिप लेने को तैयार नहीं था। 1 करोड़ 91 लाख वे सभी बच्चे जो आज 1200 रुपए की राशि प्राप्त किए हैं। 76,000 वे बालिकाएं जो कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में भी 1100 रुपए वार्षिक छात्रवृत्ति प्राप्त की है और वे दिव्यांगजन छात्र छात्राएं जिनको स्टाइपेंड के रूप में सरकार अतिरिक्त धनराशि देती है, उन सबको इस धनराशि के उपलब्ध होने के अवसर पर मैं उन्हें हृदय से बधाई देता हूं और सभी अभिभावकों का और सभी शिक्षकों का मैं आह्वान करता हूं कि वे इस कार्यक्रम को सफलता की नई ऊंचाई तक पहुंचाने में और शिक्षा व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन लाने में अपना योगदान देंगे। आप सबके प्रति मेरी शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।
एआईसीसी मुख्यालय कर्नाटक में गृहलक्ष्मी योजना पर रणदीप सुरजेवाला ने प्रेस वार्ता की। इस दौरान मीडिया को संबोधित करते हुए रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि आज हम दुनिया की सबसे बड़ी direct benefit transfer scheme Grihalakshmi की शुरुआत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कर्नाटक में महिलाओं ने हमें बताया कि इस महंगाई में घर चलाना बेहद मुश्किल है। ऐसे में कर्नाटक की कांग्रेस सरकार 1 करोड़ 35 लाख घरों की महिला मुखिया के खाते में हर महीने 2000 रुपए ट्रांसफर करेगी।
गृह लक्ष्मी दुनिया की सबसे बड़ी महिला डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम की आज हम शुरुआत कर रहे हैं। 1 करोड़ 35 लाख घरों की महिला मुखियाओं के खाते में कर्नाटक की कांग्रेस की सरकार हर महीने 2000 रुपया डालेगी। भाजपा निर्मित महंगाई पर, मोदी निर्मित महंगाई पर कर्नाटक और कांग्रेस, कर्नाटक की महिलाओं और कांग्रेस का ये सबसे बड़ा वार है। साथियों, आज कांग्रेस पार्टी देश और दुनिया में एक नया इतिहास रचने जा रही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सरकार गृह लक्ष्मी कांग्रेस गारंटी स्कीम की शुरुआत करेगी। जैसा मैंने कहा, ये देश और दुनिया की सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम है महिलाओं के लिए। कर्नाटक चुनाव से पहले कांग्रेस अध्यक्ष श्री मल्लिकार्जुन खड़गे और हमारे नेता श्री राहुल गांधी जी ने महंगाई से लड़ने का आह्वान किया था। चुनाव पूर्व विपक्ष के नेता और मौजूदा मुख्यमंत्री श्री सिद्धारमैया, प्रदेश कांग्रेस के उस समय और आज के अध्यक्ष और आज के उप मुख्यमंत्री श्री डीके शिवकुमार और कांग्रेस के नेता और हर कार्यकर्ता ने उस आह्वान को मीनिंगफुली ट्रांसलेट करने का वादा किया था और उस वादे का नाम था गृह लक्ष्मी। बगैर जाति देखे, बगैर धर्म देखे, हर महिला मुखिया जो परिवार की है उसके खाते में हर महीना 2000 रुपया ट्रांसफर होगा। हमने वो उस आह्वान को व्यापक तौर पर लिया। असल में हम वापस कर्नाटक की महिलाओं के पास गए, सैंपल के तौर पर देश की महिलाओं का रुख भी किया और उनके ओपिनियन, उनकी राय भी ली। और सब महिलाओं ने सबसे पहले हमें बताया कि मोदी जी द्वारा 400 रुपए का जो गैस सिलेंडर कांग्रेस देती थी, अब 1150 रुपए का हो गया है। वो उनकी सबसे बड़ी पीड़ा है। महिलाओं ने हमें बताया कि 200 रुपया का खाना पकाने का तेल खरीदना असंभव है। महिलाओं ने हमें जोर से कहा कि 150 और 200 रुपए किलो की दाल ने अब उनकी प्लेट से, उनकी थाली से, उनके घर से दाल को लगभग गायब कर दिया है।
महिलाओं ने बताया कि खाने पीने की हर वस्तु, वो दूध हो, दही हो, पनीर हो, उसे खरीदना असंभव होता जा रहा है। ऐसे में उनसे चर्चा कर हमने पूछा कि कल्याणकारी सरकार क्या मदद कर सकती है, तो उन्होंने कहा कि इस प्रकार की स्कीम का गठन करिए कि जिससे हर महीना हमारा बजट चलाने में हमें मदद मिल सके। तो गृह लक्ष्मी स्कीम को फॉर्म किया गया। आज ये स्कीम लॉन्च हो रही है। इसके कुछ मुख्य बिंदु हैं जिनकी चर्चा मैं करूंगा। पहला, ये दुनिया की सबसे बड़ी महिला डीबीटी स्कीम है गृह लक्ष्मी, और हर घर की महिला मुखिया को 2000 रुपया मिलेंगे। इनकम टैक्स / जीएसटी वाले परिवारों को छोड़कर ना कोई जाति देखी जाएगी ना धर्म देखा जाएगा, हर परिवार को मिलेगा, ना एपीएल ना बीपीएल, कोई इसके अंदर डिवीजन नहीं है। So it's a unique scheme in its own way. Number 2, गृह लक्ष्मी का पैसा 15 से 20 अगस्त के बीच 30 दिन रजिस्ट्रेशन के होंगे आज से, और उसके बाद गृह लक्ष्मी का पैसा रजिस्टर्ड महिलाओं के खाते में 15 से 20 अगस्त से जाना शुरू हो जाएगा। पर रजिस्ट्रेशन खत्म नहीं होगा एक महीने में, ये निरंतर पूरे साल चलने वाली प्रक्रिया रहेगी। नंबर 3, इस साल गृह लक्ष्मी का बजट 18,000 करोड़ रुपया रखा गया है, क्योंकि लगभग आधा साल चला गया है, और इस साल 1 करोड़ 11 लाख महिलाओं को गृह लक्ष्मी स्कीम का फायदा मिलेगा। और अगले साल तक हमारा ये अनुमान है कि गृह लक्ष्मी की लाभान्वित महिलाओं की संख्या 1 करोड़ 35 लाख हो जाएगी और हर साल 30,000 करोड़ रुपया कर्नाटक की महिलाओं के खाते में सीधा ट्रांसफर होगा। आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं कि कर्नाटक में 1 करोड़ 28 लाख राशन कार्ड ऐसे हैं जहां पहले से ही घर की मुखिया महिला को दिखाया गया है, जो अच्छी बात है, तो इनको तो ऑटोमेटिक मिल ही जाएगा और जो महिलाएं रजिस्टर कराएंगी उन्हें भी मिलेगा। तो आज से गृह लक्ष्मी का रजिस्ट्रेशन विधानसभा से कर्नाटक की हम शुरू कर देंगे और कल से ही 7,000 सेंटर्स हैं कर्नाटक में। गांव में जो सेंटर हैं उनको बोलते हैं सरकार के सेंटर हैं बापूजी सेवा केंद्र, और जो शहरों में सेंटर हैं उन्हें बोलते हैं कर्नाटका वन, और बैंगलोर में सिर्फ उन्हें बैंगलोर वन का नाम दिया गया है। तो उन 7,000 सेंटर पर कोई भी महिला जाकर अपने कागजात दिखाकर रजिस्ट्रेशन करा सकती है, वो पैसा आना शुरू हो जाएगा।
अभी समय है एक ब्रेक का, हम चलते हैं ब्रेक पर, आप कहीं जाए नहीं, छोटा सा break।
Powered by Kamal Buildtech Private Limited, fulfilling promises. With our professional team and experience of delivering projects in past, we guarantee you peace of mind and top quality work in an affordable price.
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी राष्ट्रवासियों का स्वागत है।
अब जब मैं मुख्यमंत्री बना तो मुझे लगा कि चौथी बार बन गया, जब पीएम 6 दे रहे तो 4 तू भी दे।
तो मैंने 4000 देना शुरू किया और अब 4000 नहीं, अब मैं भी कितने दूंगा? 6000। तो 6000 पीएम साहब के, 6000 मामा के, कितने हो गए? और 12,000 महीना लाडली बहना के, 12,000 साल लाडली बहना के कितने हो गए? 24,000। और अगर बूढ़ी सासू माँ होगी तो उसके भी बढ़ा के 1000 कर रहा हूं तो 12 उसको मिलेंगे, कितने हो गए? और एक घर में सोचो, अगर 2 या 3 बहू है और भाई है तो बड़ी बहू को भी आएंगे, मंझली को भी आएंगे, छोटी को भी आएंगे, बड़े भैया को भी, मंझले भैया को भी, छोटे भैया को भी। और बेटी अगर लाडली लक्ष्मी हुई और 12वीं पास करके कॉलेज में गई तो 12,500 रुपया उसके खाते में भी आएंगे। आज जरा दिल से सोच कर देखें, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की सरकार का अंतर। कितने परिवार ऐसे हैं जिनको फ्री में राशन दे रहे हैं। आयुष्मान भारत योजना, 1 लाख से ज्यादा प्रधानमंत्री आवास के मकान बने, गरीबों के मकान बनाने का काम, किसान के खेतों में पानी। मेरे सिवनी के बहनों और भाइयों, आज कहते हुए मुझे गर्व है कि पैच डाइवर्सन जैसी योजना अगर बनाई तो कांग्रेस ने नहीं बनाई, मैंने बनाई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बनाई। और किसान भाइयों, आज मैं कहना चाहता हूं, अपनी वो नहर पक्की करने का, पक्कीकरण करने का प्रोजेक्ट भारत सरकार ने मंजूर किया है। केवलारी विधानसभा भी उससे लाभान्वित होगी। सिवनी वालों, लाल माटी के बचे खेतों में पानी लाने का संकल्प है तो मेरा है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार का है, उसका भी सर्वे प्रारंभ होने वाला है। मुझे बताना, जितनी सिंचाई की योजना भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बनाई, कभी कांग्रेस ने बनाई थी क्या? पानी हो और बिजली की भी याद दिला रहा हूं भांजो, तुम्हें नहीं पता रे, लालटेन में पढ़ते थे लोग। गर्मी के दिनों में सिवनी की सड़कों पर मई जून में रात रात भर चड्डी बनियान पर टावेल लेके हवा करते थे, रात रात भर बिजली नहीं आती थी। बताओ सही है कि नहीं? विकास के काम भी अगर कोई करती है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार करती है। सिवनी में विकास के जितने काम हुए वो सब केवल भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किए। और आज भी मैं आपको ये कहने आया हूं, आगे भी विकास के काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ही करेगी। ऊपर प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी और नीचे मामा है।
और जनता का साथ है। अभी भी विकास किया है, आगे भी सिवनी के विकास में कसर नहीं छोड़ेंगे। मैं आज आपसे निवेदन करने आया, देखिए हम जो काम कर रहे हैं, मैं बेटा बेटियों को कहना चाहता हूं, अभी 1000 पदों पर सरकारी नौकरियों में भर्ती जारी है, 55,000 पदों पर पूरी हो गई। अभी बाकी भी पुलिस की भर्तियां आवेदन भर दिए गए। पटवारी के मामले में थोड़ा सा संदेह पैदा हुआ तो मैंने तय कर दिया कि नियुक्तियां नहीं होगी। संदेह जब तक समाप्त नहीं करेंगे कोई नियुक्ति नहीं होगी। जांच होगी और गड़बड़ निकलेगी तो गड़बड़ करने वाले को मामा ठीक कर देगा, कोई चिंता मत करना। और बहनों, तुम्हारी जिंदगी में आंसू नहीं रहने देना, तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट लेके आना है। इसलिए हम भारतीय जनता पार्टी की सरकार चला रहे हैं। मैं आज आपसे पूछना चाहता हूं, आज 300 करोड़ रुपए से ज्यादा के भूमि पूजन और शिलान्यास के काम हमने किए हैं। आज तो मैं आप सबसे यह निवेदन करना चाहता हूं, अगर आपको अपने मामा पे विश्वास है, अपने भाई पे विश्वास है और भारतीय जनता पार्टी पे विश्वास है, प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी पर विश्वास है, तो आइए हम सब मिलकर एक साथ काम करें।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने चंडीगढ़ में प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए सीएम ने कहा कि आपदा के इस घड़ी में अपनों को खोने की भरपाई तो किसी कीमत पर नहीं की जा सकती, पर बाढ़ से प्रभावित हुए हर एक व्यक्ति की मदद और उनको हुए नुकसान की हर संभव भरपाई जरूर की जाएगी। उन्होंने कहा कि हरियाणा में प्राकृतिक आपदा के दौरान जिन परिवारों ने अपनों को खोया है, मैं उन परिवारों को 4 लाख रुपए प्रति व्यक्ति मुआवजा देने की घोषणा करता हूं। बाढ़ से प्रभावित सभी परिवारों के प्रति मेरी गहरी संवेदनाएं हैं।
प्रदेश में अचानक जो वर्षा की अधिकता और फिर पहाड़ों से जो पानी आया, एक बाढ़ की स्थिति बनी। लगातार हमारी सरकार, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन लोगों के बचाव के लिए, व्यवस्थाओं को ठीक करने के लिए पहले दिन से ही एक्टिव हो गया था। पूर्व तैयारियों में वैसे हम बाढ़ राहत की जो हमारे रेगुलर मीटिंग होती हैं बाढ़ के रोकथाम के नाते से, जैसे मैंने पहले भी बताया कि हम हर वर्ष 2 बार ये मीटिंग करते हैं, जबकि पूर्व के वर्षों में केवल एक बार मई के अंदर मीटिंग होती थी। लेकिन हम इसको पूर्व एक प्रकार से अनुमान के हिसाब से या जहां कहीं पिछले काम करने की आवश्यकता लगती है तो हमने शीघ्र जल्दी करने के काम, छोटे काम हैं, आने वाले समय में बाढ़ से प्रभावित वो इलाका ना हो सके तो शॉर्ट टर्म काम वो हम जनवरी में जो शुरू करते हैं मई जून तक पूरे हो जाते हैं। कुछ काम दीर्घकालिक होते हैं, वो फिर अगले वर्ष के अंदर जाकर के पूरे होते हैं। मई में इसका आंकलन भी करते हैं कितने काम हो गए, कितने रह गए। पर्याप्त हमारी व्यवस्थाएं ठीक थी, लेकिन चूंकि पानी जिस कदर और जिस मात्रा में आया उसका अनुमान लगाना कई बार कठिन होता है।
अगर मैं आंकड़ों से बताऊं तो 8 जुलाई और 12 जुलाई के बीच इस 5 दिन में सामान्य तौर पर जो रेगुलर पिछले आंकड़े हैं 28.4 मिलीमीटर वर्षा होती है, लेकिन इस बार ये 110 मिलीमीटर, पूरे राज्य की बात बता रहा हूँ, 110 मिलीमीटर वर्षा हुई, जो लगभग 400% बन जाती है। कुल मिलाकर इसके कारण से प्रभाव हुआ। हमारा अपना पानी अपने ही क्षेत्र में फैलता है और उनको अपनी नदियों के माध्यम से आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन जैसा मैंने बताया हिमाचल से बड़ी मात्रा में पानी आया, खास करके यमुना में भी, खास करके मारकंडा में भी, टांगरी में और घग्गर में, और साथ में छोटी नदी है भले सरस्वती, जिसका मात्र 200 क्यूसेक पानी की क्षमता है, वहां भी 2000 क्यूसेक पानी उन दिनों में आया 3 दिन लगातार। तो इस पानी के कारण से बाढ़ जैसी स्थिति बनी। 12 जिले हमने और बाढ़ प्रभावित घोषित किए हैं। ये सब 12 जिले जिसके अंदर कुल मिलाकर जिन गांव में पानी भरा है बाढ़ का, 1353 गांव और 6 MCs, जिसमें 3 तो पूर्ण रूप से अंबाला शहर, अंबाला छावनी और बराड़ा, 3 आंशिक रूप से, थोड़ा एरिया पंचकुला का भी एक आध बाढ़ में पानी आया है, कुछ बस्तियों में कुरुक्षेत्र में आया है, कुछ बस्तियों में शाहबाद में आया है, तो उसे 6 म्यूनिसिपैलिटीज भी इससे प्रभावित हुई है। इन सब गांव में तुरंत जिला एडमिनिस्ट्रेशन के लोग वो पहुंचे, जहां SDRF की, NDRF की आवश्यकता थी वो हमने भिजवाई, सेना के लोग वहां गए, स्थानीय जितनी शक्ति थी वो सब लगी ही है। हमारी पुलिस भी सामान्य जो पुलिस के काम होते हैं उसके अतिरिक्त बचाव कार्यों में, सेवा कार्यों में वो भी लगे। कुल मिलाकर 41 राहत शिविर लगाए गए। कुल आज भी 1774 लोग अभी उन कैंपों में रह रहे हैं, शेष अपने घरों को वापस चले गए हैं। ऐसे सब शिविरों में हमारे स्वास्थ्य विभाग ने भी इलाज के लिए शिविर लगाए। 147 गांव में फॉगिंग कराई गई है, 2500 ORS packet दिए गए हैं और जिन लोगों का छोटी मोटी बीमारी के कारण से इलाज हुआ, ऐसे 37,500 लोगों का इलाज हुआ। पशुओं के लिए चारा, पानी की आपूर्ति, दवाएं और जहां कहीं शिविर थे उनमें भी ये सारी व्यवस्थाएं हमने सब की। इस चारे पर जो हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट का जो फंड है उसमें से प्रति जानवर 80 रुपया प्रतिदिन और छोटे जानवर के लिए 45 रुपया प्रतिदिन ये राशि भी उनको भेजी गई है ताकि उस खर्च से वो अपना कार्य कर सकें। सब जिलों में स्थिति तो सामान्य हुई है। जो लोग मृत्यु हो गई जिनकी, उनके परिवारों के प्रति भी हमारी सहानुभूति है। उन ऐसे लोग जो जान खो चुके हैं, खो गए हैं, उनके प्रति श्रद्धांजलि व्यक्त करते हैं हम। उनके लिए 4 लाख रुपया प्रति व्यक्ति ये मुआवजा हमने घोषित किया है और बहुत जल्दी वो मुआवजा जो है उनके परिवारों तक पहुंचा दिया जाएगा।
अभी समय है एक ब्रेक का, हम चलते हैं ब्रेक पर, आप कहीं जाए नहीं, छोटा सा break।
Powered by Kamal Buildtech Private Limited, fulfilling promises. With our professional team and experience of delivering projects in past, we guarantee you peace of mind and top quality work in an affordable price.
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी राष्ट्रवासियों का स्वागत है।
दिल्ली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी ने दिल्ली में बाढ़ की स्थिति को लेकर प्रेस वार्ता को संबोधित किया। नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी ने कहा कि राजधानी को बाढ़ में डुबोने के लिए पूरी तरह केजरीवाल सरकार जिम्मेदार है। अगर यमुना की समय पर सफाई कराई जाती, आईटीओ यमुना बैराज पर ध्यान दिया होता और यमुना में गिरने वाले 17 ड्रेन की गाद निकलवाई होती तो आज हजारों लोगों को बाढ़ की त्रासदी से बचाया जा सकता था।
अरविंद केजरीवाल ने पिछले 6 साल से apex committee Delhi flood board की बैठक ही नहीं बुलाई। 3 साल से मैं लीडर ऑफ अपोजिशन हूं, एक भी बैठक नहीं हुई, लेकिन आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं। दिल्ली डूब गई तो एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाया जाता है। मैं आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से पूछना चाहता हूं कि जो दिल्ली में आईटीओ यमुना बैराज है, इसकी जो मेंटेनेंस है वह हरियाणा सरकार के द्वारा की जाती है। मार्च 2018 से लेकर आज तक अरविंद केजरीवाल की सरकार ने हरियाणा सरकार को मेंटेनेंस का पैसा नहीं दिया। हरियाणा सरकार ने दिल्ली सरकार को पत्र भी लिखा, तो क्या अरविंद केजरीवाल इस सवाल का जवाब देंगे? और आईटीओ यमुना बैराज पर जो बिजली का मीटर लगा हुआ था, जो बिजली का बिल आता था, बिजली का बिल भरने की जो जिम्मेवारी थी वो दिल्ली सरकार की थी। दिल्ली सरकार ने बिजली का बिल ही नहीं भरा और बिजली का कनेक्शन कट गया। उसके बाद हरियाणा सरकार ने बिजली के कनेक्शन के लिए अप्लाई किया, बिजली कंपनी का जो बकाया था वो भरा गया और कनेक्शन लगवाया गया। ये मैं बात कर रहा हूं 26 मार्च 2022 को ये बिजली का कनेक्शन काट दिया गया था। उसके बाद जून 2022 में हरियाणा सरकार ने फिर इस बिजली के कनेक्शन को चालू करवाया 9 जून 2022 को। मैं अरविंद केजरीवाल से पूछना चाहता हूं कि यमुना में दिल्ली की 17 ड्रेन्स गिरती हैं, 17 नालों का जो पानी है वह यमुना में गिरता है। ड्रेन नंबर 12 जो इंद्रप्रस्थ मेट्रो स्टेशन के पास में ही यमुना में गिरती है, उसका गेट टूट गया और उसी से WHO building, ITO चौक, सुप्रीम कोर्ट तक यमुना का पानी पहुंच गया और वो एरिया पूरी तरह से फ्लडेड हो गया। पिछले 8 सालों में यमुना की डिसिल्टिंग नहीं हुई। मैं अरविंद केजरीवाल से पूछना चाहता हूं कि आज भी यमुना में 6 फीट गाद है, आखिर बताएं कि 8 सालों में एक बार भी उन्होंने यमुना की डिसिल्टिंग कराई है क्या? इसका जवाब मैं उनसे लेना चाहता हूं। अब अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि हथनी कुंड बैराज से बहुत ज्यादा पानी छोड़ दिया गया। मैं आप सभी को जानकारी देना चाहता हूं कि 11 जुलाई 2023 को हथनी कुंड बैराज से 3,59,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया और 2013 में 8,06,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया। जब 8,06,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया तब तो दिल्ली डूबी नहीं, लेकिन केवल जब 3,59,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया तो दिल्ली डूब गई। तो अरविंद केजरीवाल आपको जवाब देना पड़ेगा और उसके पीछे कारण क्या है कि अपेक्स कमेटी की मीटिंग नहीं बुलाना, उसके पीछे कारण क्या है कि जो ये 17 ड्रेन्स है इनकी प्रॉपर डिसिल्टिंग नहीं हुई। मौका मुआयना मंत्री जाके करते थे, मुख्यमंत्री जाते थे और सभी वरिष्ठ अधिकारी मौके पर जाके नालों की स्थिति क्या है, ठीक से डिसिल्टिंग हुई नहीं हुई, उसकी जानकारी लेते थे। मैं अरविंद केजरीवाल से मांग करना चाहता हूं कि देखिए, बाढ़ पीड़ितों के लिए उन्होंने 10-10 हजार रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है। लोगों का बहुत नुकसान हुआ है, सरकार की लापरवाही के चलते हुए नुकसान हुआ है, तो कम से कम ये जो 10,000 रुपए की राशि उन्होंने निर्धारित की है, इसको बढ़ाकर कम से कम 1 लाख रुपया किया जाए। दिल्ली में बाढ़ के चलते हुए 10 लोगों की मृत्यु हो गई। जो 10 लोग जिनकी मृत्यु हुई है उनको अरविंद केजरीवाल की सरकार की ओर से 10-10 लाख रुपए दिए जाने चाहिए। तो अरविंद केजरीवाल जरूर जो मांग मैंने दो मांगे रखी हैं उन पर जरूर विचार करेंगे।
Kirtinagar furniture block market association की नवनिर्मित सड़क का उद्घाटन मोतीनगर विधानसभा क्षेत्र के विधायक शिवचरण गोयल ने रिबन काटकर व नारियल फोड़कर किया। इस दौरान Kirtinagar furniture block market association के प्रधान रतिंदर पाल सिंह सहित क्षेत्र के नागरिक भी उपस्थित रहे। इस अवसर पर राष्ट्र सर्वप्रथम मीडिया टीम ने विधायक शिवचरण गोयल व Kirtinagar furniture block market association के प्रधान रतिंदर पाल सिंह से बात की।
कीर्तिनगर फर्नीचर मार्केट पूरे एशिया के सबसे बड़ी मार्केट है और ये करीब 1975 में बसी थी। तब से इनके साथ में वादे पे वादे किए जा रहे थे, लेकिन कभी भी किसी ने धरातल पे काम नहीं किया। तो मैं जब चुन के आया 2015 में, तो मेरी मुलाकात हुई और मैंने यह देखा तो काफ़ी दशा और दिशा पूरी ख़राब थी। तो उस समय एक मन में इच्छा थी कि कम से कम ये सड़कें पूरी बननी चाहिए, नालियाँ बननी चाहिए, जो भी सिस्टम है मेंटेन होना चाहिए, क्योंकि दूर दूर से लोग आते हैं और उन्हें सुविधा मिलनी चाहिए। दिल्ली की शान है ये, उसको हम उस कार्रवाई पर लगे। ये कीर्तिनगर की जो मार्केट की जो सड़कें हैं, जो ड्रेन्स हैं, बैक गलीज हैं और जो भी प्रोग्राम्स करना था वो आज वर्ल्ड लेवल पे किया गया। आप इसकी सड़कें उठा के देख लें, इंटरनेशनल लेवल की हैं। हमने 14 इंची मोटी सड़कें बनाई हैं, सीमेंटेड की सड़कें हैं, जो अगले 20-30 साल आप बड़ी सिस्टमेटिक बनाई, किसी से कोई पार्शियलिटी नहीं की है। चाहे मजदूर भाई हो, चाहे व्यापारी भाई हो, चाहे जो आने वाले कस्टमर हो, उनके लिए एक बड़ा रिलैक्सेशन हुआ, क्योंकि वे मजदूर भाई भी पीछे से आते हैं, उनको सड़क पे चलने का मौका मिलता है, तो हर एक के लिए रास्ता सुगम हो गया। हर एक बेहतर दिशा की तरफ दिल्ली सरकार, हमारे माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी जिस तरह से कार्य करते हैं, ये निसंदेह पूरे दिल्ली में और देश में मिसाल है।
मैं इनका इस बात के लिए बहुत बहुत धन्यवादी हूँ कि बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम हुआ है, कोई डाउट नहीं है। और मैं अपने सभी व्यापारी भाइयों का भी बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ, बड़ा उन्होंने बहुत सहयोग दिया है कि इतने इतने दिन तक दुकानें अपनी बंद रखी हैं, काम बंद रखे हैं, ताकि ये काम सफल हो सके। 15-15 दिन तक एक एक दुकानें बंद रही हैं लोगों की, कईयों की, लेकिन वो 15 दिन आज उनको 15 साल, जैसे इन्होंने कहा 15 साल तक वो इनके गुणगान गाएंगे। और इस बाज़ार की ये शान है ये सड़कें आज। और मैं फिर से तहे दिल से सबकी तरफ से बहुत बहुत धन्यवादी हूँ और इस बात का भी धन्यवादी हूँ कि आए, अपना टाइम निकाला, हमारे इस प्रोग्राम में आए और स्वीकार किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आज हम इस कार्यक्रम में आपसे विदा लेते हैं। आप अन्य खबरों के लिए बने रहें। राष्ट्र सर्वप्रथम, वंदे मातरम, जाग उठा है भारत।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।